नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नरोत्तम और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हमारा जितने भी सारे रिचार्जेबल Torch Light आते हैं या फिर emergency light आते हैं, उनमें हमारा जो इस प्रकार का battery का इस्तेमाल किया जाता है, ये तो हमारा lead acid battery होता है, लेकिन ये हमारा काफ़ी सारे अलग अलग कंपनी का आता है, काफ़ी सारे अलग अलग साइज का आता है। कुछ छोटे battery होते हैं और कुछ बड़े battery होते हैं। और ये जो battery होता है इसका प्राइस कितना होता है और कौन सा कंपनी का battery सबसे अच्छा होता है, यही मैंने आज के इस वीडियो में बताऊँगा। तो चलिए दोस्तों, बिना देर के आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, ये जो हमारा टॉर्च होता है, ये हमारा emergency light हो गया या फिर रिचार्जेबल टॉर्च हो गया, इसमें जितने भी सारे battery इस्तेमाल होते हैं ये सारे battery हमारा चार वोल्ट का ही होते हैं। यहाँ पर देखिए, ये एक मेरे पास चार वोल्ट का battery है और यहाँ पर ये भी हमारा चार वोल्ट का है। यहाँ पर इसके ऊपर लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हो, ये देखिए चार वोल्ट का है। और यहाँ पर ये सबसे छोटा battery है, ये भी देखिए, ये हमारा चार वोल्ट का है, इसके ऊपर लिखा हुआ है, यहाँ पर देखिए। और इसके बाद ये सबसे बड़ा battery है और ये भी देखिए चार वोल्ट का है। तो दोस्तों चाहे वो battery छोटा हो या फिर बड़ा हो, वो हमारा चार वोल्ट का ही होता है, लेकिन इसमें जो एम्पियर होता है वो अलग अलग होता है और कंपनी अलग अलग होता है। तो चलिए सबसे पहले छोटे battery से ही स्टार्ट करते हैं। ये हमारा अकारी कंपनी का sealed lead acid rechargeable battery है, चार वोल्ट का है और ज़ीरो पॉइंट फोर ए एच का है। ए एच का मतलब होता है एम्पियर आवर, और आप इसको एम्पियर ही समझिए, आपके लिए आसान रहेगा। और अगर हम इसको एम एच में बोले तो ये हमारा चार सौ एम एच का battery है। तो दोस्तों ये जो फोर वोल्ट होता है, यानी कि जो वोल्टेज होता है, वो तो हमें पता चल जाता है कि हमारा battery जितना भी वोल्टेज का होगा उतना ही वोल्टेज का जो एलईडी होता है, लाइट होता है या फिर मोटर होता है, जो भी चीज़ होता है उसको आराम से चला देगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। लेकिन ये जो एच लिखा हुआ होता है या फिर एम्पियर लिखा हुआ होता है, इसका क्या मतलब होता है वो मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए दोस्तों, ये जो छोटा सा battery है इसका एम्पियर बहुत ही कम है, ज़ीरो पॉइंट फोर एच है। लेकिन ये हमारा बड़ा सा battery है और इसका एम्पियर को देखिए, ये हमारा वन पॉइंट जीरो एच है, इसका एम्पियर बढ़ जाता है, जैसे ही साइज बढ़ता है एम्पियर बढ़ जाता है। और ये देखिए, ये हमारा काफ़ी ज़्यादा बड़ा battery है और इसका जो एम्पियर है वो हमारा फोर पॉइंट फाइव एच है। यानी कि दोस्तों हमें ये पता चलता है कि अगर हमारा battery का एम्पियर बढ़ता है तो battery का साइज भी बढ़ता है और साइज बढ़ने से battery का एम्पियर भी बढ़ता है, दोनों बात समान है। तो इससे हमारा जो battery का पावर होता है वो भी बढ़ जाता है। तो वो कैसे बढ़ता है मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए इस battery से अगर हम फोर वोल्ट की एलईडी को जलाएंगे तो ये भी हमारा जलेगा, यहाँ पर देखिए ये जल रहा है। और इस battery से जलाएंगे तो ये भी हमारा जल जाएगा, यहाँ पर देखिए जल रहा है। और दोस्तों दोनों battery में समान ही रोशनी देगा, यहाँ पर जितना रोशनी दे रहा है इस battery में भी उतना ही रोशनी दे रहा है, आप लोग देख सकते हो दोनों battery में समान रोशनी देगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बात आ जाता है बैकअप की, यानी कि ये जो एलईडी है अगर हम इसको छोटे वाले battery में लगाएंगे तो ये हमारा बहुत ही कम समय चलेगा, अगर बड़े वाले battery में लगाते हैं तो ये हमारा ज़्यादा समय चलेगा। तो दोस्तों ये जो टाइम होता है ये हमारा एम्पेयर के ऊपर डिपेंड करता है। ये हमारा बहुत ज़्यादा एम्पेयर का होता है तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा समय मिलेगा, और ये हमारा कम एम्पेयर का होता है तो यहाँ पर बहुत ही कम समय ये एलईडी जलेगा। तो एम्पेयर को इस प्रकार से समझिए, आपके लिए आसान रहेगा।
तो ये जो battery है दोस्तों, ये हमारा मार्केट में पच्चीस रुपये में मिल रहा है। हमारा जो मार्केट का प्राइस है वो मैं आपको बता रहा हूँ, हो सकता है आपके मार्केट में थोड़ा ज़्यादा प्राइस में मिल रहा होगा या फिर थोड़ा कम प्राइस में मिल रहा होगा। तो दोस्तों इसके बाद आता है ये हमारा इससे थोड़ा सा बड़ा battery और इसका कंपनी भी अलग है, ये पावर एक्स कंपनी का battery है और जो पहला वाला था ये हमारा अकारी कंपनी का battery था। तो दोस्तों ये battery का प्राइस अभी हमारा मार्केट में तीस रुपये है। तो ये जो प्राइस मैं आपको सभी battery का बताऊंगा, ये हमारा मार्केट का प्राइस बताऊंगा। हो सकता है आपका मार्केट में ये जो प्राइस होगा ये थोड़ा सा ज़्यादा हो सकता है या फिर थोड़ा सा कम हो सकता है। तो इसके बाद दोस्तों हमारा आता है ये वन एम्पेयर वाला battery, यानी कि वन पॉइंट जीरो एच का battery. ये हमारा सिग्मा का कंपनी का battery है और इसका जो प्राइस होता है दोस्तों हमारा मार्केट में ये चालीस रुपये में आ जाता है। चालीस रुपये, कभी-कभी पैंतालीस रुपये भी इसका प्राइस रहता है। और ये दोनों battery का प्राइस भी वही होता है, क्योंकि ये दोनों battery भी हमारा वही वन पॉइंट जीरो एच का है। यहाँ पर देखिए ये तीनों battery हमारा समान है। यहाँ पर तीनों battery में फ़र्क सिर्फ इतना है कि तीनों battery अलग-अलग कंपनी का है और तीनों battery का जो बिल्ड क्वालिटी है, डिजाइन है, वो अलग-अलग है। लेकिन दोस्तों तीनों battery का पावर समान है, वोल्टेज समान है, एज समान है और प्राइस भी समान है। जैसे मैंने आपको बता दिया हूँ, ये एक पीस battery आपको चालीस या फिर पैंतालीस रुपये में मिल जाएगा। तो दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं ये बड़ा सा battery के बारे में। ये हमारा ईस्ट पावर कंपनी का है और इसका जो वोल्टेज है वो चार वोल्ट है और चार पॉइंट पाँच एम्पियर इसका होता है, एच होता है। और ये हमारा sealed lead acid rechargeable battery है। और यहाँ पर ये battery के बारे में यहाँ पर कंपनी ने कुछ लिख कर दिया है, चाहो तो आप इसको पढ़ सकते हो। तो दोस्तों अभी बात करते हैं इसका प्राइस के बारे में। ये मुझे दो सौ चालीस रुपये में मिला है हमारा मार्केट में, तो हो सकता है आपका मार्केट में थोड़ा सा ज़्यादा या फिर कम रुपये में मिल जाएगा। और दोस्तों ये हमारा कहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ये हमारा जितने भी सारे छोटे बड़े battery होते हैं इस साइज़ का, ये हमारा सभी प्रकार का ये जो छोटे मोटे टॉर्च आते हैं ना इसमें लग जाते हैं। लेकिन ये जो battery होता है दोस्तों, ये हमारा जो बड़े बड़े टॉर्च होता है, जो कि किसानों के लिए होता है, जो कि बहुत ही बड़ा सा टॉर्च होता है, उनमें इस्तेमाल किया जाता है। और अगर बात करें कि इनमें से कौन सा कंपनी का battery सबसे अच्छा होता है, तो मैं आपको एक ही जवाब दूंगा कि जितने भी सारे कंपनी का इस प्रकार का battery आता है ना, कोई भी कंपनी अच्छा नहीं होता है। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ आपको समझा देता हूँ। देखिए इस प्रकार का मैंने काफ़ी सारे कंपनी का battery को इस्तेमाल करके देख लिया हूँ, उसमें क्या प्रॉब्लम आता है मैं आपको बता देता हूँ। अगर मैंने कभी भी दस या पंद्रह battery खरीदता हूँ और उनको मैंने टॉर्च में लगा के repair करके भेज देता हूँ, तो दो तीन कस्टमर ऐसे आते हैं और वो बोलते हैं कि हमारा battery आपने जो नया लगा के दिया है वो हमारा बैकअप नहीं देता है, यानी कि वो हमारा चार पाँच मिनट ही ये जो हमारा एलईडी को जलाता है, उसके बाद वो हमारा बंद पड़ जाता है। तो ये प्रॉब्लम मुझे काफ़ी ज़्यादा बार देखने को मिलता है, यानी कि ये जो नया battery होता है इनका बैकअप में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। यानी कि इसमें लिखा हुआ होता है ना ज़ीरो पॉइंट फाइव एम्पेयर का ये battery होता है, लेकिन एक एक battery कंपनी भेज देता है जो कि हमारा ज़ीरो पॉइंट थ्री एम्पेयर भी नहीं होता है। जैसे कि ये battery मान लीजिए वन पॉइंट जीरो एम्पेयर का है, यानी कि एक एम्पेयर का ये battery है, लेकिन इनमें कंपनी कुछ battery ऐसे छोड़ता है जो कि हमारा आधा एम्पेयर से भी कम होते हैं और वो बैकअप सही से नहीं देंगे, उसका जो वजन होगा वो थोड़ा सा कम होगा।
तो इसीलिए जब भी आप खरीदते हो इसका जो वजन होता है उसको चेक करके खरीदे, ना कि कंपनी को देखकर खरीदिए। देखिए ये जो हमारा लिवोन कंपनी का battery है ये थोड़ा सा ज़्यादा वजनदार है, और ये जो पावर एक्स का battery है ये थोड़ा सा कम वजनदार है, और ये जो सिग्मा का battery है ये थोड़ा सा ज़्यादा वजनदार है, यानी कि लिवोन से भी ये ज़्यादा वजनदार है। तो इसीलिए जो सिग्मा का battery आता है वो थोड़ा सा अच्छा आता है, इसका जो वज़न होता है वो थोड़ा सा ज़्यादा होता है और इसका जो एम्पियर इसमें लिखा हुआ होता है वो ठीक ठाक आ जाता है। लेकिन बाकी सारे कंपनी का इतना अच्छे से एम्पियर नहीं आता है और इनका बैकअप सही से नहीं मिलता है। तो एक एम्पियर के हिसाब से अगर मैंने यहाँ पर तीनों battery की कंपैरिजन करूँ तो ये तीनों में से सिग्मा सबसे बेस्ट है मेरे हिसाब से। तो हो सकता है आपके हिसाब से और कोई battery बेस्ट होगा, क्योंकि क्या होता है कि इनमें से अगर ये battery चल गया आपका एक साल तो आप बोलेंगे कि पावर एक्स अच्छा है। वैसे ही मैंने जितना भी सिग्मा कंपनी का battery लगाया हूँ वो सारे चल जाते हैं, तो इसलिए मैंने बोल रहा हूँ सिग्मा कंपनी का अच्छा है। हो सकता है आपका लिवोन कंपनी चल जाए और आप बोलेंगे कि लिवोन कंपनी अच्छा है। तो इसीलिए मैंने कोई भी कंपनी का मतलब अच्छा ही नहीं कर रहा हूँ और कंपनी का बुरा ही तो करूँगा, क्योंकि कंपनी थोड़ा बहुत यहाँ पर मतलब अपना प्रॉफिट के लिए थोड़ा बहुत ख़राब battery दे देता है। तो दोस्तों ये था ये सारे battery के बारे में वीडियो। अगर दोस्त आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने चैनल पर अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आपको इसी प्रकार का ही वीडियो हर रोज़ मिलता रहेगा।